सेल्फ डिफेंस में हमारे हाथ हमारा सबसे बड़ा हथियार है लेकिन अगर हमारे हाथ जकड भी लिये जाएं तो भी हम अपना बचाप कर सकते हैं अगर कोई अचानक आप पर हमला करे और जबर्दस्ती आपके उपर आकर आपके दोनों हाथों को जकड ले तो तुरंत अपने हाथों को बहात यों खीचे ताकि बदमाश का चहरा नीचे आपके सिर के पास आ जाए फिर अपने सिर से उसके चहरे या ठोड़ी पर प्रहार करें इससे आपके हाथों पर उसकी पकड कंजोर पर जाएगी फिर अपने हाथ छुडा कर उसकी गर्दन मोड दे और जैसे ही बदमाश अपना संतुलन खो दे तो उसका वजन खुद पर से हटाते हुए उसे दूसरी ओर धके ले और साथ ही उसके दोनों पैरों के बीच में जगा बना कर उसके पेट और जांग के बीच के भाग यानि नाजुक अंग पर प्रहार करें क्या जाएगा जाएगा सो पुद प्रहार करें क्या है